हेलो एवरीवन, स्वागत है Prachivlogevents में। आलू के वड़े तो आप बनाते और खाते ही होंगे, आज बनाते हैं केले के वड़े जो बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होते हैं। आलू से कहीं ज़्यादा अच्छे केले के वड़े बनके तैयार होंगे और सभी को बहुत पसंद भी आएँगे। तो शुरू करते हैं उसे बनाना, बनाते हैं उसे। तो मैंने केले को अच्छी तरह से धुल के ले लिए हैं, लगभग छः केले हमने लिए हैं, कच्चे केले हैं और दो आलू लिए हैं। आलू के बगैर भी इसे बनाया जा सकता है, केवल केले से भी बनाइए, बहुत टेस्टी बन के तैयार होंगे। तो इस तरह से हम इसे दो कट लगा लेते हैं बीच से, क्योंकि हमें इसे बॉयल करना है। तो हमने काट लिया इसे, अब ले लेते हैं एक प्रेशर कुकर और उसमें हम डाल लेते हैं इन, इनको और हमें एक सीटी इसे लगाना है। तो इसे हम बॉयल कर लेंगे और इसमें डाल लेते हैं गिलास पानी और आधा नींबू इसमें काट के डाल देते हैं और इसके बाद हम ढक्कन लगा देते हैं। नींबू इसलिए डाला है क्योंकि जो हमारा कुकर है ना वो काला नहीं होगा बॉयल होने से। तो अब गैस की तरफ आ गए हैं और गैस ऑन करके हमने रख दिया है कुकर को और एक सीटी हमें इसे देकर हमें इसे उबाल लेना है। और एक सीटी लग चुका है, इसे हम उतार लेते हैं गैस से और प्रेशर निकलने के बाद हम इसे खोल लेंगे। ढक्कन इसका हम खोल लेते हैं। तो थोड़ा बहुत था गैस हमने निकाल दिया है और अब इसे खोल के देख लेते हैं, चेक कर लेंगे चाकू डाल के ही। तो इसे देखने से ही लग रहा है कि ये अच्छी तरह से हो गया है, क्योंकि केले हैं जो ना छिलके उसके फट गए हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा होने के बाद इसे हम मैश करेंगे। तो अभी इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। कुकर से निकालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हमें इसे मैश करना है। तो हमने निकाल लिया है और केले बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे हम पोटैटो मैशर से मैश कर लेते हैं। अच्छी तरह से मैश कर लेना है, इसमें गांठें ना रह जाएं, तो इसलिए इसे बढ़िया से मैश करने के बाद ये मैश हो चुका है। और अब इसमें हम डाल लेते हैं, सबसे पहले हम डाल लेते हैं इसमें नमक। तो स्वाद अनुसार नमक इसमें हम लेंगे। नमक के बाद हम ले लेते हैं इसमें हल्दी पाउडर। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और अब ले लेते हैं इसमें अमचूर पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर है ये, तो इसे भी हम डालेंगे। और अब डाल लेते हैं इसमें गरम मसाला, तो एक चम्मच गरम मसाला हम डाल लेते हैं, छोटे चम्मच से ही है। और अब ले लेते हैं इसमें चॉप किया हुआ अदरक, तो लगभग एक से डेढ़ इंच चॉप किया हुआ अदरक इसमें डाल लीजिए कद्दूकस करके। और अब ले लेते हैं इसमें बारीक कटा हुआ प्याज, एक प्याज है बड़े साइज का, बारीक करके इसमें डाल लीजिए। और अब ले लेते हैं गाजर, तो गाजर है ये, थोड़ा सा हमने लिया है कद्दूकस करके, तो गाजर भी हम इसमें डाल देते हैं।
और वैसे भी इसमें आप अपने पसंद के वेजिटेबल्स डाल के इसे बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। और अब हम इसमें डाल लेते हैं पेस्ट है ये, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट है तो इसमें हम डाल लेते हैं। तो जितना खाना तीखा पसंद हो आप उसी हिसाब से इसमें डाल लीजिए। और इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेते हैं सभी चीज़ों को अच्छी तरह से। बढ़िया से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे ताकि ये बराबर मिल जाए इसमें जो हमने डाला है। और आप चाहे तो यहाँ पे जीरा भी डाल सकते हो, तो जीरा इसमें हम डाल देते हैं। और इस तरह से हमें इसमें मिला देना है ताकि बढ़िया से सब चीज़ इसमें मिल जाए। और इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। ठंडा होने के बाद ये अच्छी तरह से बॉल्स बनने लगते हैं। अभी गर्म है थोड़ा। अगर ज़रूरत हो तो इसे थोड़ी देर के लिए आप फ्रीज के अंदर रख दीजिए, जिससे ये टाइट हो जाता है और अच्छी तरह से बॉल्स तैयार हो जाते हैं इसके। तो हथेली में लगा लेते हैं ऑयल और बना लेते हैं इसके बॉल्स। तो बॉल्स का आकार आप छोटा बड़ा आप अपने पसंद से बनाइए और ये आसानी से बन के तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से हम इसके बॉल्स तैयार कर लेते हैं। इस तरह से हम सारे बॉल्स को तैयार कर लेंगे। बाकी बचे हुए को हमने रख दिया है, बाद में हम तैयार करेंगे। अभी हमें इतनी की ही ज़रूरत है, इसलिए हमने इतना ही बॉल्स तैयार किया है। और अब बना लेते हैं बेसन से इसके घोल। तो बेसन हम ले लेते हैं, घोल इसके थोड़े गाढ़े ही बनाएँगे हम। तो जितनी ज़रूरत हो घोल आप उतने ही बनाइए, स्टफिंग जितना हो। तो अब ले लेते हैं इसमें अजवाइन और कलौंजी है इसमें, तो उसे भी हम मैश करके डाल देते हैं इसमें। और अब डाल लेते हैं इसमें स्वाद अनुसार नमक। तो नमक हमने स्टफिंग में भी डाला है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा लाइट ही नमक डालेंगे। और अब डाल लेते हैं हल्दी पाउडर, यहाँ पे एक चम्मच। और अब डाल लेते हैं इसमें हींग। हींग दो से तीन चुटकी डाल लीजिए, हींग से अच्छा फ्लेवर आएगा बड़े में। तो इस तरह से हमने इसमें हींग भी डाला है। और अब डाल लेते हैं हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट है ये, तो हमें बैटर में भी इसके पेस्ट डालना है हरी मिर्च लहसुन का। अब डाल लेते हैं थोड़ा सा, से तीन पिंच हमने लिया है मीठा सोडा, उसे भी हम इसमें डालेंगे। और इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम एक गाढ़ा घोल तैयार कर लेना है। घोल तैयार करने के लिए एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो गुठलियाँ इसमें आ सकती हैं। तो इसलिए थोड़े थोड़े पानी डालकर ही हमें इसका बैटर तैयार करना है, घोल तैयार कर लेंगे वड़े के लिए। तो इस तरह से बराबर चलाते हुए मिक्स करते हुए हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही घोल तैयार कर लेना है, जिससे ये स्मूथ बैटर तैयार हो जाएगा और इसमें लम्स भी नहीं आएंगे। तो इस तरह से हमने घोल तैयार कर लिया। अब इसमें हमने डाला है एक चम्मच खसखस यानी पोस्ता दाना, इसे भी डालिए, इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा बड़े में हमारे, इसलिए मैंने इसमें डाला है पोस्ता दाना। और इस तरह से घोल की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो घोल तो हमारा तैयार है, अब चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो गैस ऑन करके हमने तेल रख दिया है और तेल भी हमारे गर्म हो चुके हैं, हमने चेक कर लिया है। तो जैसे ही तेल गर्म होते हैं उसमें हम बड़े डाल के तैयार कर लेंगे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम बड़े डाल लेते हैं। तो बड़े हम चम्मच से ही डाल लेते हैं, आप अपनी सुगमता के अनुसार डालिए, हाथ से या चम्मच से, जिससे भी आपको कंफर्टेबल हो आप उसी हिसाब से इसे तल लीजिए। तो इस तरह से हमें बड़े को तल लेना है, दोनों तरफ से उलटते पुलटते हुए अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कर लेना है, बढ़िया सा लाल करके हमें बड़े तैयार कर लेना है। ये जो बड़े हम तैयार किए हैं केले से, ये बड़े हम अगर पाव के साथ भी सर्व करेंगे ना तब भी बहुत टेस्टी लगेंगे। आलू से कहीं ज़्यादा टेस्टी ये केले के बड़े लगते हैं। पाव के साथ आप इसे कभी सर्व करिए, बनाइए आप इसे, तो ये आलू के मुकाबले ज़्यादा अच्छा लगते हैं पाव के साथ, बड़ा पाव जो हम बनाते हैं। तो इस तरह से हमने वड़े को तैयार कर लिए हैं तल के, और हमने सर्व भी कर लिया एक प्लेट में मीठी चटनी और हरी मिर्च के साथ। तो इस तरह से आप भी बनाइए, तोड़ के मैं दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर बनाइए, ट्राई करिए एक बार। मिलते हैं अगले वीडियो में एक अलग डिश और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।